जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे MP college offline admission process के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि मध्य प्रदेश में यूजी में अगर हमें एडमिशन लेना हो या हमें पीजी में इन समस्त कोर्सेज में किसी भी कोर्स में हमें एडमिशन लेना है, गवर्नमेंट कॉलेज हो हमारा या हमारा प्राइवेट कॉलेज हो, तो आप सभी को पता है कि सीएलसी का जो फोर्थ राउंड है वो स्टार्ट कर दिया गया है। वैसे तो ये 22 अगस्त से स्टार्ट हो गया था, ठीक है, ऑफिशियली, लेकिन कॉलेज वालों ने स्टार्ट नहीं किया था एडमिशन देना। तो मंगलवार से इन्होंने कॉलेज वालों ने एडमिशन देना स्टार्ट किया है, ठीक है। 27 अगस्त से स्टार्ट कर दिया है ज़्यादातर कॉलेज वालों ने, लेकिन अभी भी पूरी तरह से सभी कॉलेज वालों ने एडमिशन देना स्टार्ट नहीं किए हैं, ठीक है। सभी कॉलेज वालों ने स्टार्ट नहीं किए हैं। काफ़ी कॉलेज वाले स्टूडेंट से मेरे पास कमेंट आए थे कि सर हमारे कॉलेज में हमारा एडमिशन हो गया है, ऑफलाइन एडमिशन। लेकिन काफ़ी स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो कमेंट कर रहे हैं कि सर हमारे कॉलेज वाले कह रहे हैं कि अभी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट से इंस्ट्रक्शंस नहीं आए हैं, इस वजह से हम आपका एडमिशन ऑफलाइन नहीं कर पाएंगे CLC 4th Round में, तो आपको अभी इंतज़ार करना होगा। तो मतलब कॉलेज वाले अभी कंफ्यूजन में है कि एडमिशन देना है या नहीं देना है, क्योंकि जो सीएलसी का 4th round आया था इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है, इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ज़्यादा इंस्ट्रक्शंस नहीं दिए गए, इस वजह से कॉलेज एंड स्टूडेंट दोनों ही कंफ्यूजन में है। केवल और केवल दो पॉइंट लिखे गए हैं यहाँ पर, और दोनों पॉइंट में केवल एक ही चीज़ लिखी गई है कि हमारा एडमिशन ऑफलाइन होगा, लेकिन इसकी प्रोसेस है वो नहीं बताई गई। इस वजह से कॉलेज एंड स्टूडेंट्स दोनों ही कंफ्यूजन में है। लेकिन काफ़ी स्टूडेंट सॉरी काफ़ी कॉलेज वालों ने इसका एक समाधान निकाल लिया है, इनके एडमिशन देने का प्रोसेस वो उन्होंने ढूंढ लिया है हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में कांटेक्ट करके। वो पूरी प्रोसेस है मैं आपको बताऊंगा। मैंने स्टूडेंट से बातचीत की कि आपके कॉलेज में जो एडमिशन हुआ है आपका वो किस प्रोसेस के तहत हुआ है, सारी प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ। और अगर आपके कॉलेज में एडमिशन नहीं दे रहे हैं आपके कॉलेज वाले, तो आपको इन ये प्रोसेस बता देना, शायद वो भी आपको एडमिशन दे देंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, ध्यान से सुनना। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उन डॉक्यूमेंट को कलेक्ट कर लेना है, ओरिजिनल एंड फोटोकॉपी दोनों आपको सेट बना लेने हैं। डॉक्यूमेंट कौन कौन से, जैसे कि 10वीं की मार्कशीट, 12वीं की मार्कशीट हो गई, हमारा कास्ट सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट, ठीक है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट और आपकी दो फोटो, और आपके पास जितने भी समस्त डॉक्यूमेंट है उन समस्त डॉक्यूमेंट का सेट बनाकर कॉलेज में जाना है, ठीक है। जैसे ही आप कॉलेज में जाएंगे आप बता देना कि आपको एडमिशन लेना है। अगर आपके कॉलेज वाले एडमिशन दे रहे हैं, मैंने आपको क्या बताया था कि सभी कॉलेज वाले अभी एडमिशन नहीं दे रहे हैं, अगर आपके कॉलेज वाले एडमिशन दे रहे हैं तो कॉलेज वाले आपसे क्या करेंगे, आपसे डॉक्यूमेंट तो ले ही लेंगे, साथ ही एक आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म भी देंगे। उस एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ ज़्यादा नहीं भरना है, नाम भरना है, फादर्स नेम, मदर्स नेम और आपके कॉलेज का नेम एंड किस कोर्स में एडमिशन ले रहे हैं वो डिटेल है उसमें फिल करनी होती है, ठीक है। आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म एंड डॉक्यूमेंट है वो कॉलेज में जमा कर देना है। ये आपकी फर्स्ट स्टेप है। सेकंड स्टेप में क्या होगा, अगर आपके कॉलेज में सीटें ज़्यादा खाली हैं, कॉलेज में सीटें ज़्यादा खाली हैं और अगर छात्रों की संख्या कम है तो आपको तुरंत एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपके कॉलेज में सीटें कम हैं और आपके कॉलेज में छात्रों की संख्या ज़्यादा है तो फिर आपका जो एडमिशन होगा वो मेरिट लिस्ट के आधार पर होगा। अब तुरंत मिल जाएगा, यानी कि आपको एडमिशन तुरंत मिलेगा। आपसे कॉलेज वाले बोल देंगे कि आपका एडमिशन हो गया है, ठीक है। और जो एडमिशन होगा दोनों ही केस में वो प्रोविजनल एडमिशन होगा, जिसे हम अस्थायी एडमिशन कहते हैं, ठीक है। चाहे आपके कॉलेज में सीटें ज़्यादा खाली हों, चाहे आपके कॉलेज में सीटें कम खाली हों, यानी कि मेरिट से हो या बिना मेरिट से हो, दोनों ही केस में जो एडमिशन होगा वो प्रोविजनल होगा, वो अस्थायी होगा। इसे हमें परमानेंट करना होता है, वो मैं आपको बताऊंगा बाद में। पहले हम सेकंड स्टेप को समझेंगे। अगर हमारे कॉलेज में सीटें ज़्यादा खाली हैं और छात्रों की संख्या कम है तो हमें तुरंत एडमिशन मिल जाएगा, लेकिन वो प्रोविजनल एडमिशन मिलेगा। अगर हमारे कॉलेज में सीटें कम है और छात्रों की संख्या ज़्यादा है तो मेरिट लिस्ट से बनेगा। अब मेरिट कैसे बनेगी? आपके कॉलेज में स्टूडेंट आते जाएंगे और कॉलेज वाले क्या करेंगे, अब आप स्टूडेंट के document and application form collect करते जाएंगे। मान के चलिए कॉलेज में दस सीटें खाली हैं, स्टूडेंट के फॉर्म आ गए बीस, तो अब बीस सीटों को तो नहीं दे सकते क्योंकि दस ही सीटें और बीस स्टूडेंट, तो इसमें क्या करेंगे, जिन दस स्टूडेंट की जिन दस स्टूडेंट की परसेंट सबसे ज़्यादा होगी उस दस स्टूडेंट को यहाँ पर एडमिशन दिया जाएगा। तो इस तरह से मेरिट बनती है, ठीक है। अगर आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ गया होगा तो कॉलेज में एक लिस्ट लगा दी जाएगी या कॉलेज वाले आपसे फ़ोन पर भी बता देंगे, यानी कि जो लिस्ट है वो ऑनलाइन नहीं आएगी, वो लिस्ट कैसे आएगी, वो ऑफलाइन आपके कॉलेज से ही आपको मिलेगी, ठीक है। कॉलेज में बात कर लेना कि सर लिस्ट कब लगेगी, तो उसी तारीख को चले जाना और आप देख लेना। अगर लिस्ट में नाम आ गया होगा तो समझ लेना आपका एडमिशन हो गया है। लेकिन वो एडमिशन कैसा होगा, वो एडमिशन हमारा प्रोविजनल होगा, यानी कि हमारा अस्थायी एडमिशन होगा, ठीक है। अब इसको स्थायी एडमिशन बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, हमें फीस भरनी होती है, ठीक है। हमें क्या करना होता है, फीस भरनी होती है। अब फीस कैसी भरी जाएगी, मैंने बहुत सारे कॉलेज में बात की है और मेरे पास काफ़ी ज़्यादा कमेंट आए हैं, सौ डेढ़ सौ मेरे पास कमेंट आ गए हैं। सभी ने यही बात बोली है कि सर हमारा कॉलेज में एडमिशन तो हो गया है, लेकिन वेबसाइट पर एक फ़ीस सबमिट करने का लिंक एक्टिवेट किया जाएगा, ठीक है। तो ये फीस हमारी कैसे सबमिट होगी, वो ऑनलाइन फ़ीस सबमिट होगी, लेकिन इसका लिंक कब एक्टिवेट होगा अभी बताया नहीं गया है। लेकिन न्यूज क्लिप एंड कॉलेज की तरफ से जो इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही है, कॉलेज वालों ने हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में बात की है, उसके अकॉर्डिंग जो इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही है कि ट्वेंटी नाइन सितंबर ट्वेंटी नाइन सितंबर को लिंक एक्टिवेट कर दी जाएगी Epravesh Website पर। और, और जिन स्टूडेंट का प्रोविजनल में नाम आ गया है, कॉलेज वालों ने एक्सेप्ट कर लिया है उनकी रिक्वेस्ट, यानी कि उनकी फॉर्म को एक्सेप्ट कर लिया है, तो वो कॉलेज वाले एक्सेप्ट करने के बाद में फिर आप ऑनलाइन फीस सबमिट कर पाएंगे ट्वेंटी नाइन सितंबर से, ठीक है। और ऐसा सुनने, सॉरी ट्वेंटी नाइन सितंबर नहीं, ट्वेंटी नाइन अगस्त, सॉरी, ठीक है।
29 अगस्त को लिंक एक्टिवेट कर दी जाएगी और तीन चार दिन लिंक चलेगी हमारी, लगभग ऐसा सुनने में आ रहा है दो सितंबर तक हमारी लिंक एक्टिवेट रहेगी, ठीक है। और जैसा भी होगा वो मैं आपको बता ही दूंगा बाद में। लेकिन जैसे ही आप अपनी फ़ीस को सबमिट करेंगे, आप अपना एडमिशन कंफर्म मत मानना भी। क्यों नहीं मानना? क्योंकि फ़ीस जब हम जमा करेंगे उसी के साथ में हमें रजिस्ट्रेशन भी करना पड़ेगा, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, जैसे कि अभी हम करते आ रहे थे C L C one round में, C L C two round में, फर्स्ट एंड सेकंड राउंड में, वो रजिस्ट्रेशन हमें अब करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन का भी लिंक एक्टिवेट किया जाएगा, ऐसा हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट से बताया गया है, लेकिन ऑफिशियल नोटिफिकेशंस नहीं आया इसका भी। ये दोनों लिंक फीस सबमिट करने का और एक रजिस्ट्रेशन करने के दोनों लिंक 29 अगस्त को एक्टिवेट किए जाएंगे, ठीक है। और जो इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही है वो स्टूडेंट के द्वारा बताई गई है, मैंने कॉलेज में बात की है उनके द्वारा और हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट के द्वारा बताई गई है, लेकिन ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है। मैं अब भी आपको कह रहा हूँ, नहीं तो फिर आप कहोगे कि आप फेक इन्फॉर्मेशन बता रहे हो, तो ऐसा नहीं है। जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताता हूँ वो अपडेट होकर ही बताता हूँ, हवा में मैं कोई भी बात नहीं करता हूँ। आप जो भी स्टूडेंट बहुत पहले से जुड़े हैं वो सब मुझे जानते होंगे। तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी। मैंने आपको ज़्यादातर सारी चीज़ें बता दी हैं कि आपको एडमिशन कैसे लेना है, पूरी प्रोसेस है मैंने समझा दी है, ठीक है। यही प्रोसेस है हमारी, इसके अलावा और कोई भी प्रोसेस नहीं है C L C fourth round में एडमिशन लेने की, ठीक है। जो भी प्रोसेस थी सारी प्रोसेस मैंने समझा दी, इसके अलावा कोई भी प्रोसेस नहीं मैं आपको बार बार कह रहा हूँ। क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि मैंने काफ़ी स्टूडेंट से बात की है, सौ से ज़्यादा स्टूडेंट के मैंने कमेंट देखे हैं और उनसे बातचीत की है, व्हाट्सएप पर बातचीत की है, कॉलेज में बातचीत की है, उसके अकॉर्डिंग मैं सारी इन्फॉर्मेशन, सारे जो स्टेप्स हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। इन्हीं स्टेप्स को आपको फॉलो करना है। अब हो सकता है कि आपके कॉलेज वाले अभी एडमिशन ना दे रहे हों, वेट कर रहे हो ट्वेंटी नाइन अगस्त का, जब लिंक एक्टिवेट होगी उसके बाद देंगे, ठीक है। बहुत सारे कॉलेज ऐसे भी हैं जो स्टूडेंट से रजिस्ट्रेशन फॉर्म मांग रहे हैं, क्योंकि रजिस्ट्रेशन तो अभी एक्टिवेट हुआ नहीं है। जब रजिस्ट्रेशन की लिंक एक्टिवेट हो जाएगी तो रजिस्ट्रेशन कर लोगे, उसके बाद में देंगे कॉलेज वाले। काफ़ी कॉलेज वाले ऐसे हैं कि अभी से दे रहे हैं एडमिशन्स, तो ये कॉलेज पर डिपेंड करता है कि एडमिशन दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। लेकिन जो एक्चुअल में प्रोसेस है वो मैंने आपको पूरी समझा दी है। तो सारी जानकारी समझ में आ गई, वीडियो को शेयर करना है। मिलता है अगले वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।